हम बेटकर नगर के छठे चर्ण मतदान को लेकर पांच विधान सभा सीटों पर मतदान सुबा साथ वे से शुरू हो गया है लोग अपने अपने मताधिकार का प्रियोग करने के लिए लंबी लंबी लाइनों में खड़े हैं किस तरीके से लोग अपने मताधिकार का प्रियोग कर रहे हैं लोगों में मताधिकार को लेकर काफी उससाह दिखाई पड़ रहा है आप सुबा से लोग देखे किस तरीके लंबी लंबी लाइनों में खड़े हुए हैं ये अकबरपुर विधान सवा सीट के गड़ेश की जितली इंटर कालेज का जहां पाफ बारा बूत बने हुए हैं लोग उहां पर अपने मताधिकार का प्रियोग कर रहे हैं जबरदस उससा पोटरों में देखने हैं कि मिल राज जिस तरीके से सुबा से लंबी लाइन लगी हुए है लोग लाइनों में अपने मताधिकार को करके लाइन आ रहा हैं सुरच्छा ब्योस्ता के कड़े इंतिजाम किये गए हैं यहां पर लोग अभी भी आ रहे हैं उससा के साथ और लगवग नव बजे का जो मत प्रस्था ता गया लगवग नव बजे तक नव परशन मता मतदान भी आल ओबर पूरे पांचो विदान सवा सीट पर अभी तक हो चुका है लोग इस तरीके से अपने मताधिकार का प्रयोग कर रहे हैं क्या इनके मुद्दे हैं कुछ एक महिला आ रही है करें लिव इसपर नोचा ने रहे हैं किस मुद्दे पर आरे हैं विकास के मुद्दे पर देकी सब्रह्य को विकास का मुद्दा और महिला सुरच्चा को लेकर क्या महिला सुरक्चा पहले से बहूत अच्छी हुई है और hiking और अच्छी हो जाएगि क्या चाहती है किस तरीके का बदलाव चाहती है या क्या बदलाव चल रहा है अभी जो पिछले पास सालों में और आगे और ऐसे ही चलता रहा है जेकि अभी एक महिला है अभी अपने ओड का प्रियोग करके आ रही है मतारिकार का बता रही है हम विकास का मुद्दे पर ओड क क्या चाहते हैं किस तरीके का विकास हो क्या हो कैसे हो सस्टा ही रहें और जो है कि सभी खुशाल रहें और कोई दिक्कत नहीं हम लोग की रोजी रोटी बहुत दिक्कत नहीं है किया नम आप अली अमद जी है ओड दे क्या रहें का कहना है कि विकास का मुद्दा हो रोजी रोटी और सस्ती हो और इनका क्विशेश तरीके को ही है देखिए इस लाइन में लोग खड़े हम इनसे बात करना चाहते हैं देखते हैं क्या क्या बताते हैं जी वाईशा वाप ओ चीज़ यह है कि हर जगे परसानी कि कोई चीज़ से मुद्दा बोलते हैं कि यह हुआ यह हुआ ऐसा कोई चीज़ कोई चीज़ इसी हुई नहीं सर जो हम उत्मिनान हो और हम इस वेस पर बदलाव चाहिए और बदलाव करने आए तो आपकी सों उन्टे पर आप और कोई दिक्कत नहीं हम लोग की रोजी रोटी बहुत दिक्कत नहीं है क्या नम आप अली अहमत जी है वोट दे के आ रहे हैं इनका कहना है कि विकास का मुद्दा हो रोजी रोटी और सस्ती हो और इनका क्विशेश तरी के कोई हैं देखिए इस लाइन में लोग खड़े ही हम इससे बात वाद करना चाहते हैं देखते हैं क्या बताते हैं हैं क्या सब्सकर बड़ा मुद्धा देखिए बेरोजगारी और वड़ी चीज रोजी रोटीख अना और इसके बाद हम शिब्וע Стvas कि हर जगे सबसे बड़ी परसानी यह कि कोई चीज से मुद्दा बोलते हैं कि यह हुआ यह हुआ ऐसा कोई चीज कोई चीज इसी हुई नहीं सर जो हम उससे इत्मिनान हो और हम इस वेस पर वोड़ देने आए सर कि इस बाद कुछ बदलाव चाहिए और इसलों लोग किस मुद्दे पोड़ करेंगे और भी लोग लाइनों में लगे हैं बताइए क्या मुद्दे किस मुद्दे करेंगे विकास के लिए उफिने हैं कैसा बिकास चाहिए देश का बिकास योगी सरकार कर रहा है क्या मुद्दे का मुद्दा है और रोजगार का मुद्दा है क्या चाहते हैं कि कोई सरकार है जो विकास भी करें और रोजगार भी प्लिवावों को दे आप लोड़ देने आ हैं कि हर आदमी नोक्री से परिशान है किसी को नोक्री नहीं है किसी का रोजगार नहीं है यही परिशाणी है आप देख रहे हैं सुन रहे हैं कि कहां पर सारे लोग विकास को ही महत दे रहे हैं कि जो विकास करेगा हम उशी की सरकार लाएंगे और सुबा से देख रहे हैं जिस तरीके से लोगों में उट्रो में उस्सा दिखाए पड़ रहा है जबर्दस उस्सा है अभी लोग लाइन में लगे हैं अभी उस्सा चल रहा है बराबर आपको देखने के मिलेगा उट्रो में उस्सा और भीड़ है ज्यादा तर लोगों कहना हैं महकाई और विकास के मुद्दे पर ओड़ करेंगे जिससे देश का और आगे विकास हो सके कार्ट के दिवेदी हम बेटकर नगर से कंजाब केसरी के लिए हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद